हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कक्षा 6वीं की मार्च माह की वर्कशीट, ठीक है, और ये गणित विषय की है और हिंदी माध्यम की है। तो आपके जो क्वेश्चन आपकी वर्कशीट में है, सभी क्वेश्चन यहाँ पर लिखे हैं और सभी के आंसर हम आपको बताने वाले हैं, तो पूरा वीडियो देखना। चलिए शुरू करते हैं। यदि इससे पहले आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि अगले जो वर्कशीट हैं आपके, अगले जो विषय के हैं, दूसरे विषय के हैं, उनके भी हम जल्द से जल्द आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक है, सही विकल्प चुनिए या चुनकर लिखिए। तो इसमें फर्स्ट जो क्वेश्चन है, निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ने पर प्राप्त संख्या होगी। तो देखिए सिंपल सा है, आपको क्या करना है, निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ देंगे तो जो संख्या आएगी वो हो जाएगी आपकी एक लाख, ठीक है। एक लाख क्या होता है, एक के आगे पाँच जीरो, ठीक है, तो ये एक लाख। उसके बाद हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए आपको यहाँ पर लिख भी लेना है, जो आपकी वर्कशीट में जगह दी गई है आपको उत्तर के आगे, तो उसमें आप लिख भी लीजिए एक लाख। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं इसी का, तीन तीलियों से बनने वाली बंद आकृति होगी। देखिए तीन तीलियां हैं, आपने कोई तीन तीलियां ली और उसको इस प्रकार से रख दिया, ठीक है, और बंद कर दिया, तो इस प्रकार से जो आकृति बनेगी वो हो जाएगी आपकी त्रिभुज। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है, आप लिख लीजिए त्रिभुज। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, कौन से अक्षर में समकोण जैसी आकृति बन रही है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा अक्षर है जिसमें समकोण जैसी आकृति बन रही है। तो देखिए आप एन एक ऐसा अक्षर है जिसमें समकोण जैसी आकृति बनेगी, क्योंकि आप इसको ऐसा मिलाएंगे तो यहाँ पर देखिए समकोण बन रहा है, और यहाँ से इसको मिलाएंगे तो यहाँ पर समकोण बन रहा है, ठीक है। तो आप लिख लेंगे उत्तर इसका एन, ये वाला। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, दिए गए वृत्त में छायांकित भाग को कहते हैं। आपने कोई वृत्त बनाया और उसमें जो छायांकित भाग है इसको हम क्या कहते हैं, तो इसका आंसर आप देखिए, इसका आंसर आ जाएगा आपका त्रिज्याखंड, ठीक है, त्रिज्यखंड उसको बोलते हैं। लिख लीजिए आप त्रिज्यखंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिंदु रेखा से दो भागों में बांटी गई आकृतियों में से कौन सी आकृति आईने के आगे रखने पर पूरा चित्र बनाएगी। आपको चार आकृतियां दी गई हैं, इनमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी आकृति है जिसको हम आईने के सामने रख दें तो संपूर्ण या पूर्ण आकृति बनेगी। तो आप देख सकते हैं ए नंबर में जो आकृति बनी है, जो त्रिभुज दिख रहा है आपको, तो हम इसको रखेंगे यदि शीशे के सामने, यदि ए वाला भाग रखेंगे तो शीशे में ए वाला भाग बन जाएगा, तो इस प्रकार से आकृति पूर्ण हो जाएगी। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला सही हो जाएगा, ठीक है, उत्तर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन। इसको आप बना भी लीजिए। उसके बाद देखते हैं question number second, question number दूसरे के देखेंगे, और इसमें क्या करना है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है आपको। तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है, घन में खाली स्थान सतह होती हैं। तो घन में छह सतहें होती हैं। आपने देखा होगा घन इस प्रकार से होता है और इसमें आप गिनेंगे इनकी सतहें एक, दो, तीन, चार और एक इसके नीचे वाली मतलब इसके उस तरफ वाली और एक इसके ऊपर वाली। तो ये कितनी हो जाएंगी कुल मिला के छः सतहें होती हैं घन में। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, वह कोण जिसका मान नब्बे से नब्बे डिग्री से कम होता है खाली स्थान कहलाता है। तो देखिए ऐसे कोण जिसका मान नब्बे डिग्री से कम हो उन्हें हम बोलते हैं न्यून कोण, और जिनका मान नब्बे डिग्री से अधिक हो उन्हें बोलते हैं अधिक कोण। तो इसमें आपको क्या करना है, न्यून कोण, यहाँ पर आप न्यून कोण भर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संख्या अंठानवे को रोमन संख्या में लिखिए, मतलब रोमन संख्या में लिखना है तो आप लिख सकते हैं एक्स सी भी आई आई। आप देख सकते हैं कि एक्स सी किसको लिखते हैं, नाइन्टी को, और भी आई आई मतलब ट्रिपल आई, ये कितना है आठ, तो ये कुल मिला के नाइन्टी एट हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद आपको क्या करना है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, तीन मीटर पैंतालीस सेंटीमीटर का मान सेंटीमीटर में डेड डैश डैश होता है। तो देखिए तीन मीटर है और पैंतालीस सेंटीमीटर, इनको मिलाएंगे तो तीन सौ पैंतालीस सेंटीमीटर आप भर लीजिए, ये हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक घड़ी की सुई बारह से प्रारंभ कर घड़ी की दिशा में एक बटे चार घूर्णन करे तो खाली स्थान पर होगी। देखिए घड़ी की सुई है, बारह से शुरू होगी तीन तक आती है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, एक बटे चार घूर्णन किया मतलब इस घड़ी का उसने एक वन फोर्थ मतलब एक बटे चार हिस्सा कवर किया। तो हम कैसे निकालेंगे, आप गुणा कर देंगे बारह में एक बटे चार का, तो चार से बारह कट जाएगा तो तीन, तो चार दिया बारह मतलब तीन आ जाएगा। तो इसमें आप तीन भर लीजिए यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है। क्वेश्चन नंबर क्या है, किरण ने पाँच किलोग्राम सेब, पाँच किलोग्राम छः सौ ग्राम अंगूर, तीन किलोग्राम तीन सौ ग्राम आम खरीदे। किरण द्वारा खरीदे गए सभी फलों का वजन कितना होगा? तो हमें क्या करना है, जो सभी फल उसने खरीदे हैं उनका योग करना है, तो संपूर्ण वजन हमें पता चल जाएगा। तो चलिए इसमें देखते हैं। देखिए हल कैसे करेंगे। सेब उसने कितने खरीदे, पाँच किलोग्राम पाँच सौ, पाँच किलोग्राम खरीदे उसने सेब। तो पाँच किलोग्राम का मतलब होता है पाँच सौ, पाँच हज़ार ग्राम। ठीक है, इसको हमने ग्राम में कन्वर्ट किया है। जोड़ने के बाद हम इसको फिर से किलोग्राम में कन्वर्ट कर देंगे, यानी बदल देंगे। तो अब अंगूर कितने खरीदे उसने, पाँच हज़ार छः सौ ग्राम, क्योंकि पाँच किलोग्राम है और छः सौ ग्राम है तो कुल मिला के, क्योंकि पाँच किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, पाँच हज़ार ग्राम और छः सौ ग्राम, ये दोनों मिलाकर कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार छः सौ ग्राम, तो ये हो जाएंगे। और आम उसने खरीदे तीन किलो तीन सौ ग्राम, तो तीन हज़ार तीन सौ ग्राम। इन सभी को जोड़ने पर हमें प्राप्त होता है, इनका सभी का योग कर देंगे आप, इन सभी को जोड़ेंगे तो कितना प्राप्त होगा, तेरह हज़ार नौ सौ ग्राम। और ये होता है आपका तेरह किलोग्राम नौ सौ ग्राम के बराबर। तो इसका आंसर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं, इतना आप लिख लीजिए। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, एक वृत्त की रचना कीजिए एवं उसमें केंद्र बिंदु एवं व्यास अंकित कीजिए। तो वृत्त आपको रचना करना है वृत्त की, तो देखिए इसमें कैसे करेंगे। तो इस प्रकार से आप वृत्त बना लेंगे, ठीक है। और वृत्त में आप देखते हैं जहाँ से आप बनाते हैं तो ये जो मिड पॉइंट है इसका मध्य बिंदु, तो ये हो जाएगा मध्य बिंदु या केंद्र बिंदु इसको हम बोल सकते हैं, तो इसको लिख लीजिए। और ये हो जाएगा व्यास, ठीक है। और त्रिज्या की बात की जाए तो त्रिज्या ये होती है, ठीक है, लेकिन आपको क्या करना है, व्यास बताना है, तो ये व्यास हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसको बना लीजिए और यहाँ पर आप देख लीजिए केंद्र बिंदु ये होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या है, तीन घड़ियाँ दी गई हैं, नीचे दी गई आकृति, नीचे दी गई घड़ी की आकृति में सुइयों के बीच बनने वाले कोण का नाम लिखिए। तो चौथे का जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है उसमें तीन घड़ियाँ दी गई हैं और इनमें जो समय है उनमें आपको यहाँ पर जो कोण बन रहा है उन दोनों के बीच, तो ये बताना है, ठीक है। यहाँ पर जो कोण बन रहा है और यहाँ पर जो, तो अब देखते हैं इसका आंसर। देखिए जो पहला क्वेश्चन है इसमें क्या कोण बन रहा है, देखिए इसमें बन रहा है अधिक कोण, ठीक है, तो इसमें हम अधिक कोण भर लेंगे। और इसमें कितना बन रहा है, इसमें नब्बे डिग्री से कम बन रहा है, तो ये हो जाएगा न्यून कोण इस वाली घड़ी में। और थर्ड वाली घड़ी में बन रहा है समकोण, क्योंकि पूरा बिल्कुल तीन से तीन और बारह से जब सुइयां हैं तीन और बारह पे, तो ये कितना बन रहा है आपका समकोण। क्वेश्चन नंबर बाद देखते हैं इसी का, ग्यारह हज़ार के ठीक पहले की दो और ठीक बाद की तीन क्रमागत संख्या लिखिए। तो ग्यारह हज़ार के ठीक पहले की दो संख्या हो जाएंगी आपकी दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और दस हज़ार नौ सौ अंठानवे। और ग्यारह हज़ार के बाद की तीन संख्या तो ग्यारह हज़ार एक, ग्यारह हज़ार दो, ग्यारह हज़ार तीन, इसको आप लिख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टीना के पास बीस मीटर पचास सेंटीमीटर लंबा कपड़ा है, एक पर्दा बनाने के लिए चार मीटर पचास सेंटीमीटर कपड़ा लगता है, तो दो पर्दा बनाने के बाद टीना के पास अब कितना लंबा कपड़ा बचेगा।
दो पर्दा बना चुका है, बना चुकी है टीना। तो अब जो बचा हुआ कपड़ा है वो हमें निकालना है, तो इसका हल कैसे करेंगे देखिए। देखिए उत्तर में आप लिखेंगे हल। टीना के पास कुल कपड़ा कितना है, 2050 सेंटीमीटर, ठीक है। ये इसमें मीटर में दिया है, हमने इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया है ताकि हमें सॉल्व करने में आसानी हो। 20 मीटर 50 सेंटीमीटर है तो इसको हमने सेंटीमीटर में बदला 2050 सेंटीमीटर। दो पर्दे बनाने में लगा कपड़ा, दो पर्दे बनाने में जो कपड़ा लगेगा वो कितना हो जाएगा, देखिए एक कपड़ा बनाने के लिए चार मीटर पचहत्तर सेंटीमीटर मतलब चार सौ पचहत्तर सेंटीमीटर, तो दो कपड़ा बनाने में उसका मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपका 950 सेंटीमीटर। उसके बाद हम देखते हैं दो पर्दा बनाने के बाद टीना के पास बचा कपड़ा, तो जितना उसके पास पहले था कुल कपड़ा उसमें से दो पर्दे बनाने का जो कपड़ा है वो हम माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर माइनस किया तो ये बचा आपका 1100 सेंटीमीटर, तो इसको हम 10 मीटर और 100 सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं, तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक शाला के सभी बच्चों से उनकी पसंद के खेल का पता किया गया जिसकी संख्या इस प्रकार प्राप्त हुई है। खेल का नाम, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या। तो ये आपकी सारणी दी गई है, इसमें खेल का नाम है, यहाँ पर पसंद करने वाले बच्चों की संख्या। तो इसमें आपको क्या करना है, नीचे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, सारणी को देखकर आपको उनको उत्तर देना है। तो पहला जो क्वेश्चन है, सबसे कम पसंद किए जाने वाले खेल का नाम। तो आप इसमें देख सकते हैं इस सारणी में सबसे कम यानी कि 10 बच्चे ही वॉलीबॉल को पसंद कर रहे हैं, इसका मतलब है सबसे कम पसंद किया जाने वाला खेल कौन सा हो जाएगा, वॉलीबॉल। तो यहाँ पर आप वॉलीबॉल लिख लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, खेल पसंद करने वाले बच्चों की कुल संख्या। तो इसमें कुल बच्चे कितने हैं, 120 बच्चे हैं। आप जोड़ के देख लीजिए तो 120 इसमें आप लिख लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, फुटबॉल एवं वॉलीबॉल पसंद करने वाले बच्चों की संख्या कितनी है। तो फुटबॉल पसंद करने वाले बच्चों की संख्या है 20 और वॉलीबॉल पसंद करने वाले 10, तो इन दोनों को मिला के 30 जो है कुल बच्चे हो जाएंगे फुटबॉल और वॉलीबॉल पसंद करने वाले बच्चे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कितने बच्चों द्वारा गिल्ली डंडा पसंद किया गया। तो 45 जो बच्चे हैं गिल्ली डंडा पसंद करते हैं, सारणी में सब दिया है उसी के अनुसार हमें लिखना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट खेलने वाले बच्चों की संख्या फुटबॉल खेलने वाले बच्चों की संख्या से कितनी अधिक है। तो इसमें आपको क्या करना है, जो क्रिकेट खेलने वाले बच्चे हैं और जो फुटबॉल खेलने वाले बच्चे हैं इन दोनों का माइनस कर देना है। मतलब देखिए आप देख सकते हैं क्रिकेट खेलने वाले बच्चे कितने हैं 30 और फुटबॉल खेलने वाले बच्चे कितने हैं 20, तो इन दोनों का अपन माइनस कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा कि कितने बच्चे अधिक हैं, क्रिकेट खेलने वाले बच्चों की संख्या फुटबॉल खेलने वाले बच्चों की संख्या से कितनी अधिक है, तो 10 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने अभी तक देख लिया जो क्वेश्चन थे आपके सभी कर लिए हैं, और अगले वीडियो में हम परियोजना कार्य का जो आपका प्रोजेक्ट वर्क है उसका सॉल्यूशन देंगे। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आपको अगले वीडियोस भी मिल सकें, और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो का लाभ ले सकें, अपनी वर्कशीट।